दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिटर्मिनेंट एंड मैट्राइसेस का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं, Properties of Determinant. दोस्तों मैं ऑफलाइन बैच में भी पढ़ाता हूं तो मुझे पता है कि जैसे ही मैं ये टॉपिक स्टार्ट करता हूं बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर ये टॉपिक हमारे कॉलेज में कैंसिल है। मोस्ट ऑफ द कॉलेज में ये टॉपिक दोस्तों कैंसिल कर दिया जाता है, बट अगर आप आगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देने वाले हो तो ये टॉपिक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मेरे हिसाब से आपको ये टॉपिक अच्छे से कर लेना चाहिए। तो दोस्तों वन बाय वन हम प्रॉपर्टीज स्टार्ट करते हैं और प्रॉपर्टीज को मैं सिंपल लैंग्वेज में आपको बताने वाला हूं। जैसे यहाँ पे आप फर्स्ट प्रॉपर्टी अगर देखोगे तो दोस्तों इस प्रॉपर्टी का मतलब क्या है, अगर मैं यहाँ पे जस्ट एग्जांपल से आपको समझाना चाहूं, अगर आप ये एग्जांपल्स भी अगर मेरे याद रखोगे तो अपने आप आपको प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट समझ में आ जाएगा। सपोज यहाँ पे मैंने एक डिटर्मिनेंट लिया, डिटर्मिनेंट में मैं इसको 2 3 1 4 3 7 माइनस 1 3 2, सपोज मैंने ये एक डिटर्मिनेंट लिया और दोस्तों यहाँ पे मैं इसी डिटर्मिनेंट का, दोस्तों इसे हम रो बोलते हैं, ये फर्स्ट रो, ये सेकेंड रो, ये third row, first column, second column, third column. अब मैं क्या करूंगा पता है, इसी सेम डिटर्मिनेंट का जो फर्स्ट रो है उसको मैं फर्स्ट कॉलम यहां बना दे रहा हूं, सेकेंड रो को सेकेंड कॉलम बना दे रहा हूं और थर्ड रो को थर्ड कॉलम बना दे रहा हूं। अब दोस्तों अगर आप ये दोनों डिटर्मिनेंट को अगर सॉल्व करते हो, अगर आप इसे भी सॉल्व करोगे, अगर आप इसे भी सॉल्व करते हो, दोनों के आंसर दोस्तों सेम आएंगे। तो यहाँ पे बोलने का मतलब यही है, the value of determinant remain unchange if its rows are turn into column. मैंने क्या किया, इसके सभी रोज को मैंने क्या किया, कॉलम में कन्वर्ट कर दिया। और अगर मैंने सभी कॉलम्स को अगर रो में कन्वर्ट कर देता तो भी इसका आंसर, पर सभी को करना होगा, याद रखना, ऐसा नहीं एक या दो को नहीं चलने वाला, सभी को अगर आप कन्वर्ट करोगे तो दोस्तों दोनों के आंसर्स क्या आएंगे, सेम आएंगे। तो ये प्रॉपर्टी नंबर वन अपने दिमाग में बिठा लो। देन प्रॉपर्टी नंबर सेकेंड, देखो यहाँ पे जो स्टेटमेंट लिखा है पहले वो नहीं बताऊंगा, पहले एग्जाम्पल ही बताऊंगा, और अगर आपने इस एग्जाम्पल को अपने दिमाग में बिठा लिया तो आपका काम हो गया। अब दोस्तों सपोज यहाँ पे वन है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे सेवन है, माइनस एट है, टू है, सिक्स फोर, सिक्स सेवन, टू, अगर सपोज मैंने ऐसा लिखा। अब दोस्तों जब यहाँ पे जो डिटर्मिनेंट है इसमें मैं क्या करूंगा पता है, किसी भी दो रोज को मैं क्या करूंगा, इंटरचेंज करूंगा। सपोज ये देखो आपको पता है ये फर्स्ट रो है और दोस्तों ये क्या है, सेकंड रो है। मैं दोनों को क्या कर रहा हूं, इंटरचेंज कर रहा हूं। आप समझ लो इंटरचेंज को हम इस तरह से डिनोट करते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। मतलब आगे वाले बेंच को पीछे बिठा दो और पीछे वाले बेंच को आगे कर दो। तो यहाँ पे जो सेकंड नंबर के बेंच पे बैठे उनको फर्स्ट नंबर पे हमने बिठा दिया और जो फर्स्ट नंबर पे बैठे उन्हें दोस्तों हमने सेकंड नंबर पे बिठा दिया और लास्ट वाला सेम ऐसे ही रखा, उसमें कोई चेंजेस नहीं किया।
तो अगर आप किसी भी एक यहाँ पे दिखाई दे रहा है इंटरचेंज कर रहे हो किसी भी दो रोज को, मतलब उनके पोजीशन को फर्स्ट पे ला रहे हो, उनका सेकंड, या तो आप समझो थर्ड वाले को फर्स्ट पे ला रहे हो, फर्स्ट वाले को थर्ड पे ला रहे हो, तो दोस्तों इसका आंसर, इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर जो होगा साइन में चेंज होगा। मतलब अगर सपोज इसका आंसर फाइव आया या एट आया, सपोज इसका आंसर एट आया तो इसका आंसर कितना आएगा दोस्तों, माइनस एट। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट है, यहाँ पे अगर आप देखोगे ये एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी के ऊपर मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आपके सॉल्व होंगे। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है दोस्तों। यहां पे मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, one two three four five six four five six. अगर आप इसे ऑब्जर्व करोगे तो आपको दिखेगा दोस्तों ये जो रो है और ये जो रो है, मतलब row number second and row number third identical है। क्या है? आइडेंटिकल। तो दोस्तों इसके डिटर्मिनेंट का आंसर डायरेक्ट आप जीरो लिख सकते हो। और ये वाले प्रॉपर्टी बहुत मुझे अच्छा लगता है दोस्तों, और ये वाले प्रॉपर्टी में जेई पे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, अगर समझो मैं वन टू थ्री, यहाँ पे seven nine eight seven nine eight. अब देखो अगर आप फिर से देखोगे तो कॉलम, यहाँ पे दो कॉलम क्या है एक दूसरे को सेम है। अगर सपोज फर्स्ट वाला भी थर्ड को सेम होता तो भी चलता, कोई भी दो कॉलम भी अगर सेम हो जा रहा है तो उसके डिटरमिनेंट का आंसर क्या आ रहा है दोस्तों, जीरो आ रहा है। तो ये चीज भी आपको पता होनी चाहिए। देन इसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी है दोस्तों, यहाँ पे इतना बड़ा प्रॉपर्टी देख के आपको टेंशन आ जाएगा, उसका सिंपल लैंग्वेज में मैं समझा देता हूं आपको। सपोज यहाँ पे फाइव है, थ्री है, टू है, टू है, फोर है, सिक्स है, यहाँ पे सेवन है, इलेवन है, थ्री है। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे इसको, इस जो डिटरमिनेंट आपको दिख रहा है उस एलिमेंट्स को, सेकंड फर्स्ट रो के एलिमेंट्स को देखोगे, इसमें सबसे स्मॉलर नंबर कौन सा है दोस्तों, टू है। क्या टू के टेबल में थ्री आता है? नहीं आता है, मतलब यहाँ पे से मैं कुछ कॉमन नहीं ले सकता। लास्ट वाले को अगर आप देखोगे सबसे स्मॉलर नंबर दोस्तों थ्री है, थ्री के टेबल में क्या सेवन आता है? नहीं आता है, मतलब इसमें से भी कुछ कॉमन नहीं आएगा। पर आप सेकंड वाले को देखो, सबसे स्मॉलर नंबर कौन सा है दोस्तों, टू है। टू के टेबल में क्या फोर आता है? आता है सर। टू के टेबल में क्या सिक्स आता है? आता है सर। मतलब यहां से आप कॉमन ले सकते हो। इसके अंदर से अगर सपोज मैंने टू बाहर ले लिया, कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचेगा? टू के टेबल में टू कितने बार में आता है? वन। टू के टेबल में फोर कितने टाइम में आता है? टू। टू के टेबल में सिक्स कितने टाइम में आता है दोस्तों? थ्री। और रिमेनिंग जो भी नंबर्स हैं उसको आपने एज इट इज कॉपी कर दिया। तो इससे ये हमें पता चला कि मैं किसी भी एक रो में से कॉमन ले सकता हूं, या किसी भी एक रो में से मैं क्या कर सकता हूं दोस्तों, किसी भी एक रो में से मैं कॉमन ले रहा हूं, या किसी भी एक रो में मैं कोई मल्टीप्लीकेशन कर सकता हूं, या तो किसी भी एक कॉलम में से भी मैं कॉमन निकाल सकता हूं। जिस तरह से मैंने रो में से निकाला वैसे मैं कॉलम में से भी कॉमन निकाल सकता हूं। तो ये भी जस्ट आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चन के अंदर जिस तरह से यूज होगा उसी तरह से मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है। और ये नेक्स्ट प्रॉपर्टी है दोस्तों, ये जेई में बहुत बार यूज किया गया प्रॉपर्टी। अगर आप पीवाईक्यू जेई के सॉल्व करते होंगे तो आपको पता होगा दोस्तों। अगर सपोज यहाँ पे एक हमें एलिमेंट्स दिया है, एक डिटर्मिनेंट दिया है और इस डिटर्मिनेंट को हमें दो डिटर्मिनेंट में कन्वर्ट करना है, तो बहुत ईजी है। देखो यहाँ पे जो भी डिटर्मिनेंट दिया, पहले नीचे के एलिमेंट्स देखो मैंने दोनों में लिख दिया, यहाँ वाले एलिमेंट्स भी मैंने दोनों में लिख दिया। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे साइन क्या है दोस्तों, प्लस है, तो बीच में हमने ये प्लस साइन ले लिया और इसका फर्स्ट वाला, इसके फर्स्ट वाले को हमने फर्स्ट वाले बॉक्स में लिख दिया और इसके सेकंड वाले को देखो ये सेकंड वाले, इसको हमने सेकंड वाले बॉक्स में लिख दिया। इस तरह से आप सिंगल डिटर्मिनेंट से दो डिटर्मिनेंट्स में कन्वर्ट कर सकते हो। वो हमें प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग, कहीं क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग अगर हमें यूज होता है तो हमें करना होता है। देन दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट है हमारा, हाँ ये भी एक सिंपल सा है। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि अगर सपोज ये डायगोनल एलिमेंट्स है और डायगोनल एलिमेंट्स के अगर यहाँ पे भी देखो ये डायगोनल एलिमेंट्स है, अगर डायगोनल एलिमेंट्स के नीचे के एलिमेंट्स देखो डायगोनल्स के नीचे जो तीनों एलिमेंट्स है, या तो डायगोनल्स के ऊपर के एलिमेंट्स अगर जीरो है तो उस डिटर्मिनेंट का आंसर हम डायरेक्ट बता सकते हैं दोस्तों, इसका मल्टीप्लीकेशन। जैसे यहाँ पे देखो, अगर मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे देखूं तो यहाँ पे सपोज फाइव है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे फोर है और यहाँ पे सिक्स है। ये जीरो है, ये भी जीरो, ये भी जीरो। सपोज ये आपको पता है ये क्या है, डायगोनल्स है। डायगोनल्स के बिलो के एलिमेंट्स जीरो हैं, तो आप क्या मुझे बता सकते हो इसका आंसर क्या आएगा? ये तीनों को मल्टीप्लाई करके कमेंट करके बताओ, तीनों को जस्ट मल्टीप्लाई करो। इस तरह से आपके प्रॉपर्टीज मैंने बहुत सिंपल तरीके से बता दिए। जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, एक आपको कॉमन लेने वाली प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है दोस्तों, ये प्रॉपर्टी का मैं यूज करने वाला हूं। हाँ, अगर आप देखोगे बीच में मैंने एक प्रॉपर्टी ली नहीं है, प्रॉपर्टी नंबर डायरेक्ट फिफ्थ के बाद सेवेंथ आ गया, तो प्रॉपर्टी नंबर सिक्स जो मैं आपको क्वेश्चन के अंदर ही ट्रेन कर दूंगा, क्वेश्चन के अंदर ही मैं आपको सिखाऊंगा, क्योंकि वो प्रॉपर्टी भी एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है और यहाँ पे आपको कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना इसके बाद वाले लेक्चर्स में, तो आपको मस्त बहुत ही सिंपल तरीके से चीजें समझ में आएगी। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर। ज्यादा से ज्यादा लोग तो, लोगों तक इस लेक्चर को शेयर करो। जय हिंद दोस्तों।